कितना अच्छा जोक है ये कितने गंदी टेस्ट इसकी ये अच्छा होगा दीदी अब खाना क्यों फेक रहे हो ये गलत बात है अब तू मुझे सिखाओगी जितना बोला गया ने उतना ही करो ये तो पापा को बोलतों तुम्हे नोकरी से निकाल दूंगी जाब देसे काम करो ये देखो कितना गंदा पड़ा हुआ है आई मुझे सिखाने वाली आज कल मार्केट में फूट्स भी अच्चे नहीं आ रहे बिल्कुल टेस्ट नहीं है ये ते दे कितना खाना वेस्ट करती है मेरी मा बोलती है खाना कभी बरबाद नहीं करना चाहिए नहीं तो भगवान भी माफ नहीं करता इतना अच्छा खाना मैं केसे डाल सकती हूँ एक काम करती हूँ इसे मैं ही खा लेती हूँ परी तुम चोरी चुपे खाना खा रही हो नहीं दीदी और मैंने तुम्हें बोला था कि ये खाना डजमिन में जाना चाहिए दीदी आप ये खाना वैसे भी कच्छा के डबे में डालने वाली थी इसलिए मैंने सोचा कि ये खाना मैं खा लेती हूँ आजकल तुम बहुत बाते करने लगी हो जितना बोला है उतना ही करो और अभी क्या भी इसे कच्छा के डबे में डाल दो हाँ भूग लगी है परी मेरे में खाना लेकर आओ हाँ अभी लारी हूँ हाँ दीदी ये लो खाना हुआ हाँ następ, और कोई भी क्या है तुम बाहाँ क्या मैं करदे है चैघकल देने कहते हूँ क्या अआने कि उलाई कि खाना हुआ हाँ ठैजय हाँ थोजय हाँ नाफ! ह Board नाफ! K Mickey कि शराऊव किसान अस्ता है यह है एलो हाई गुट्टी हाई स्वेटी गुट्टी तू भूल गई ना क्या अरे मेरा अच बड़े है ओ हाँ तुम्हारा तो बड़े है क्या यार तू भूल जाती है अरवार हाँ सौरी वहोड़ टो ढूल तू हाँ बिल्कुल जरूर खुन को आगो है हुआँ टीककी टीके बिया जाओंगी आए की basinya हुआ Journey परी क्या हुआ दीदी? सुनो मैं मेरे फ्रेंड के आप बड़े पार्टी पर जा रही हूँ तो ये सब खाना है न वो फैक दो क्या? इतना सारा खाना मैं कचर के डबे में फैक दो परी मैं पार्टी में जा रही हूँ वहाँ से बापस आऊंगे तो ये खाना बाइसे हो जाएगा तो इसे फैक दो दीदी, अगर आपको तकलिफ नहीं है तो ये खाना में घर लेके जाओ वैसे भी आप ये खाना फैक के देने वाली हो न? हाँ, ठीके, ठीके, लेकर जाओ वैसे भी मुझे लेट हो रहा है ये खाना में घर लेके जाती हूँ मेरे मा, पिता जी और भाई को देती हूँ वो न, खुश हो जाएंगे साब जी मेरा पगार दे दो, ये मैना पूरा हो गया अच्छा हाँ, बेटा, रुको मैना खतम हो गया, पगार पापा, इस लड़की को कुछ पगार देनी की जरूरत नहीं है इस लड़की ने पूरे मैने का खाना हमारे घर से लेकर गई है मतला? हाँ ये हमारे घर से खाना चोरी करके लेकर जा रही है? हाँ चोडी लेकर जा रहे है इसलिए मैंने बोला वोगन मुझे धे घर जा के खालूंगी ईच्छा इह क्या बोल रही है है अजय है कंगा मुझे पंट नहीं आथा तो इससे बोल रहे थी। और मैंने चॉरी वागरा कुछ नहीं की दीसी से कूछ कर लेकर जा रही थी मैं अचछा को यहां से ही लेकर जा रहे थी ना, तो दो पाधर के क्या जरृत मत दीचे. इसका मतलब मेरी बेटी गुड़ी खाना वेस्ट कर रही है और गचरे के डबे में डाल रही है ये छोटी सी काम वाली बच्ची परी इसको खाने की वैल्यू पता है पर मेरी बच्ची को नहीं पता है मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा गुड़ी को सबक सिखाना ही पड़ेगा हाँ रुको यही करता हो फिर गुड़ी को खाने की वैल्वी समझ में आ जाएगी मैंने सोच लिया है तुमें इस मैने का पगार नहीं मिलेगा साब जे समात करो मेरी बेटी सही बोल रही थी तुम्हें पगार नहीं का मैं साबजे ऐसा मत करो चली जाओ यहींसे साबजे प्लीज ऐसा मत करो क्या एः बगवान ये कैसे हो गया IN मेरे सार्ट क्या हुआ पापा अपर बेटा हमारा कितना बड़ा नुकसान हो गया है हमारी कमपणी में इतना बड़ा घाटा हो गया हमें कि अब उसकी भरपाई करने के लिए हमें अपना आलिशान घर बेज देना पड़ेगा इतनी भी जाइदात है सब चली जाएगी हमें रस्ते में रहना पड़ेगा बेटा पापा ये कैसे हो गया अरे बेटा सब मेरी गलती है अब मैं क्या करूंगे ये सब ये जो भी देख रहे हो सब हमें मेचना पड़ेगा बेटा बाप रहे ये धूब कितनी जादा है अना पापा बहुत पसीन भी आ रहे है अमने तो अपना घर बेज दिया गाड़ी बेज दी सब चीजे बेज दी अब तो हम रस्ते पे आ गए बेटा चपल भी नहीं है पापा देखो आ बेटा सॉरी बेटा मेरे वज़े से तुम्हारी आलत हो रही है पापा मुझे भूख लगे है अरे हाँ खाने के लिए भी पैसे नहीं है बेटा क्या करें अभी बेटा मैं एक काम करता हूँ जरह खाने के लिए तलाश करता हूँ धूनता हूँ खाना मैं हाँ तुम भी धूनना तुम भी धूनना तुम भी धूनना तुम अंकल, आंकल, जुझे खाना देतो ना, मेने दो दिन से कुछ ने काया, बहुत जोरुसे भूख लगी, देतो ना, चल, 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 उधर जा, उधर जा, उधर जा, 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 चल, इस टजहबीने किसीने खाना फेका है, दीदी, आप यह क्या कर रही हो, कुछ ने, कुछ ने, परे, तुम यहां क्या कर रही हो, अरे दीदी, मेरे कवर यहां पर पार्स में ही है, और आप दस बिन के यहां पर क्या कर रही हो, उठीए, उठीए, परे, हम बर्बाद हो गई, हमारे पापा की कमपनी डूप गई, और कोई बात नहीं दीदी आपना मेरी गर चलिए मैं आपको खाना खिला देती है रूको परी मेरी पापा भी आ रहे है वो देख आगे नहीं पाप ची जा हुआ बेटा यह क्या कर रहे है तो पापा भूग लगे थी तो टस्विन में खाना दीखा पर मैंने यह जो सब कुछ किया था न यह सारे कपडे कमपनी बिग गई यह सारा नाटक था जो मैंने तुम्हें सबक सिखाने के लिए किया था मुझे मैंने क्या किया अरे तुम पूरे घर का खाना वेस्ट कर देती थी इसके पास देती थी खाने के लिए उसको बोलती थी डस बिन में डालो ऐसा कोई करता है खाने के साथ सारी पापा गलती होगे खाना बहुत ही कीमती होता है अगर वो मिलता नहीं है तो भूख से पेट की हालत कैसी होते है तुम्हें पता चली ना अभी फिर पापा गल्दी होगे मैं फिर से इसे कभी नहीं करूँगे और खाना ये देखो ये खुद अपने घर पे तुम्हें खाना खाने के लिए लेके जा रहे थी इसको खाने की वैल्यू पता है किमत पता है और तुम्हें नहीं पता है इसलिए मैंने ये सब नाटक रचा था कि तुम्हें खाने की वैल्यू पता चले और तुम खाना आगे से वेस्ट ना करो नहीं पापा मैं बिल्कुल नहीं करूँगे और सौरी तुम्हें अपना सबक मिल गया है अभी से खाना वेस्ट करोगी नहीं बिलकुल नहीं करोगी और सॉरी परिये मैं तुमसे बहुत बुरा बरताव किया कोई बात नहीं दिदी और तुम फिर से मेरे घर पर काम पर आना ठीक है हाँ गुट बटा चलो आभी दोना गर पर चलो हाँ बटा ये रग दो ये और बेटा सॉरी मैंने ये नाटक के चकर में तुम्हें वहाँ पर भाट डाटा था और तुम्हें पगार भी नहीं दिया था तुम्हारा पर ये सब नाटक था, सब मैंने इसको सबक सिखाने के लिए किया था कोई बात नहीं साब जी लेखा, तुम कला ना, मिल्कुल चलो, और ये क्या है सब, चलो चलो, चलो, चलो फ्रेंड्स, अगर आपको परसर से के प्रोडक्स चाहिए तो अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक किजे अपके फ्रेंड्स और फैबली के साथ शेयर किजे चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब किजे उस राइब बटन को क्लिक करके ग्रे कर देना और परिजलाइस्टेल अब शोर सभी मनाती है और परिजलाइस्टेल की इंस्टाग्राम पेज की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में ती है तो वह भी जाकर चेक कीजे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तर के लिए बाई